चोर चोरी को इतने शातिर तरीके से करते हैं कि बाकी दुनिया को पता ही नहीं चलता कि उनके सामने दिख रही चीज कुछ देर बाद वो वैनिश यानी गायब होने वाली है। मूवीज में तो आपने ऐसे कई चोरों को देखा होगा जो अपने एक अलग ही स्टाइल में चोरी करते हैं, पर रियल लाइफ में ये चोर अपने स्टाइल में भी चोरी करते हैं और ऐसी ऐसी चीजें चुरा लेते हैं जिसे सुनकर आज आप चौंकने वाले हो। आप देख रहे हो CuriousFact और आज आप इस वीडियो में दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी लूट मार को देखने वाले हो। और हाँ, वीडियो देखते वक्त जरा अपने आसपास भी ख्याल रखना, क्योंकि ये चोर कुछ है ही ऐसे जो आपके सामान के साथ साथ आपको भी चुरा सकते हैं, इसीलिए be alert. Number 7, 1.3 ton bell. आपको तो पता ही है, मंदिरों में ऐसी घंटी यानी बेल लगी हुई होती है। वॉशिंगटन अमेरिका में बुद्धा का एक बहुत ही बड़ा मंदिर है और उस मंदिर में एक बहुत ही बड़ी घंटी लगी हुई थी और उस बड़ी सी घंटी का वजन 1360 किलो था और उस बड़ी सी घंटी को उस मंदिर से किसी ने रातों रात चुरा लिया गया था। और उस घटना के बाद पुलिस का ये कहना था कि इतनी बड़ी सी घंटी को कोई कैसे चुरा सकता है। और हैरानी वाली बात ये है कि उसे उतारते वक्त और किसी ट्रक में लोड करते वक्त किसी ने भी इसे नोटिस नहीं किया था। और एक अजीब बात, ये एक बेल है और किसी बेल को आप जरा सा भी हिलाते हो तब उसकी आवाज आने लगती है, और जबकि ये तो सबसे बड़ी बेल थी तब तो इसकी आवाज पूरे मंदिर में गूंजना चाहिए थी, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। इस मंदिर की बेल वियतनाम में बनाई गई थी और ये इतनी वैल्यूएबल थी कि इसकी प्राइस का अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता था। उस मंदिर के प्रीस्ट का ये कहना था वो चोर उस बेल को स्क्रैप में बेच देंगे, और क्योंकि उन चोरों को अंदाजा भी नहीं है कि ये बेल कितनी कीमती है, इस बड़ी सी बेल को किसने चुराया था और उसे कैसे चुराया था, उस बात का पता आज तक किसी को नहीं चला। Number 6, 56 ton bridge. Russia के आर्कटिक रीजन में एक बहुत ही अजीब घटना सामने आई थी। उस अजीब घटना ने वहाँ के लोकल लोगों को सोच में डाल दिया था। रशिया के आर्कटिक रीजन के सबसे मशहूर ऑन the river के ऊपर एक ब्रिज था जो कि अचानक से गायब हो गया। इस ब्रिज के पार्ट्स का वजन 56 टन से भी ज्यादा था। ये ब्रिज जब अचानक से गायब हुआ तब इसकी गायब होने की खबरें पूरे सोशल मीडिया पर फैलने लगी थी। वहाँ के लोकल लोगों के मुताबिक ये इंसिडेंट कुदरती तो नहीं हो सकता, क्योंकि उस जगह पर ना ही कोई सलसला आया था और ना ही कोई सुनामी जिससे ये टूटकर गायब हुआ होता। अथॉरिटीज के मुताबिक इस ब्रिज के मेटल्स को उन चोरों ने काटा और फिर उसे चोरी करके ले गए थे। पुलिस इन्वेस्टिगेशन के बाद कि उन चोरों ने इसलिए उस ब्रिज को चोरी किया ताकि वो लोग उसका मेटल्स स्क्रैप यानी भंगार में बेच सके, पर फिर भी इतने बड़े से ब्रिज को चोरी करना कोई आसान काम नहीं है। और सबसे अनोखी बात यह है कि वो चोर आज तक नहीं पकड़े गए और ना ही पुलिस को अब तक इस बात का पता चला कि उन चोरों ने इस ब्रिज को कैसे तरीके से चोरी किया और चोरी करके उसे वो कहाँ पर लेकर गए। नंबर 5, बीच। बीच का नाम सुनते ही आप शायद सोच रहे होंगे कि कौन भला एक बीच को चोरी कर सकता है, लेकिन जुलाई 2007 में जमाइका के एक इलाके में रहने वाले लोग जब सुबह सुबह बीच पर वॉक करने के लिए गए तो उन्होंने देखा कि आगे कोई बीच ही नहीं थी। और उसके बाद वहां मौजूद लोगों ने पुलिस को इस घटना के बारे में बताया। उन्होंने पुलिस से कहा कि यहाँ पर किसी ने पूरी की पूरी बीच ही चुरा ली है। इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि कैसे किसी ने आधा किलोमीटर के बीच को चुरा लिया और उस बीच की सारी रेत को वो लोग कहाँ पर लेकर गए, ये भी किसी को नहीं पता चला। और ये कोई आपदा भी नहीं थी, बल्कि इन्वेस्टिगेशन के बाद ये पता चला कि इस बीच की पूरी रेत 500 ट्रक्स पर लोड करके कहीं पर ले गई थी। लेकिन अजीब बात यह कि 500 ट्रक्स पर रेत किसने चोरी की, इस बात का अब तक किसी को नहीं पता चला। ये चोर आज तक नहीं पकड़े गए और इनका इस रेत को चुराने का क्या मकसद था, ये अब तक किसी को भी नहीं समझ में आया कि आखिर वो इतनी ज्यादा रेत का उन्होंने किया क्या होगा। Number 4, Empire State Building. New York के मैनहट्टन इलाके में ये बड़ी सी बिल्डिंग 102 मंजिला इमारत है। आप यकीन नहीं करोगे, इस बिल्डिंग को 90 मिनट से भी कम समय में चुरा लिया गया था और ये अब तक की अमेरिका हिस्ट्री की सबसे बड़ी चोरी में से एक है। अभी आप सोच रहे होंगे कि कोई इंसान कैसे पूरी की पूरी बिल्डिंग को चुरा लिया, इसे चुराने के लिए क्या कोई स्पेसशिप आया था? तो ऐसी बात नहीं है। असल में इस बिल्डिंग को New York Daily Time News ने चुराया था। उस न्यूज एजेंसी ने फेक यानी नकली डॉक्यूमेंट्स बनाए थे और कोर्ट में ये साबित कर दिया कि ये बिल्डिंग इनकी प्रॉपर्टी है और उनके बनाए हुए डॉक्यूमेंट्स पूरी तरह से उन्होंने लीगल जैसे बनाए थे। इस केस के गवाह में एक बैंक रॉबर को शो कराया गया था। असल में टाइम न्यूज एजेंसी सिर्फ उस हुकूमत का अटेंशन चाहती थी, उनका मकसद पैसा बनाना नहीं था और वो टाइम न्यूज उस केस में जीत गई और उसके बाद उन्होंने उस बिल्डिंग की ऑनरशिप गवर्नमेंट को वापस दे दी। लेकिन अगर कोई इस बिल्डिंग को रियल में चुराता तो वो इंसान आज अरबों डॉलर का मालिक होता। Number 3, entire bridge missing. अब जिस चोरी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये अब तक की दुनिया की सबसे अजीबोगरीब चोरियों में से एक है। दो भाई जिनका नाम ऑथोरो और अलेक्जेंडर था, इन्होंने वेंसल पेंसिल्वेनिया में सितंबर 2011 में एक 50 फीट स्टील का ब्रिज चुराया था। ये ब्रिज ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता था, फिर भी इस ब्रिज को चोरी करना हद से ज्यादा मुश्किल काम था। इन दोनों भाइयों का ये कहना था कि इन्होंने पूरे एक महीने तक प्लानिंग की, फिर उसी प्लानिंग के हिसाब से इस पूरे के पूरे ब्रिज को उन्होंने चुरा लिया और चुराने के बाद उन्होंने इस ब्रिज को छोटे छोटे पीसेस में काटा और उस ब्रिज के मेटल्स को स्क्रैप में बेचने के लिए इकट्ठा किया। सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि इन्होंने इतनी वजनदार स्टील बीम्स को ट्रांसपोर्ट कैसे किया होगा। दुनिया का सबसे बेवकूफ इंसान भी कभी भी एक ब्रिज चुराने के बारे में नहीं सोचेगा, लेकिन इन दोनों भाइयों ने यह कारनामा करके दिखाया। उस ब्रिज के स्क्रैप के एस्टिमेटेड वैल्यू 1,60,00,000 रुपए थी। इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पुलिस को ये पता चला कि उन्होंने ये 15 टन का ब्रिज 8 लाख रुपए में एक रिसाइकलिंग कंपनी को बेच दिया और फिर कंपनी वालों को इन दोनों भाइयों पर शक हुआ और उन्होंने फौरन पुलिस को इन्फॉर्म किया और फिर ये दोनों भाई पकड़े गए। Number 2, चर्च। रशिया में दुनिया के सबसे अजीबोगरीब चोर मौजूद है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ रशिया में एक गांव में वहाँ के चोरों ने एक पूरा के पूरा चर्च ही चुरा लिया। ये चर्च आज से 200 साल पुराना था। जुलाई 2008 में उन चोरों ने इस चर्च की एक ईंट को भी नहीं छोड़ा था और सब कुछ उन्होंने लूट लिया था। ये चर्च एक गुमनाम जगह पर बना हुआ था और उस चर्च में सिर्फ प्रीस्ट लोग ही जाते थे और मौका मिलते उन चोरों ने पूरा के पूरा ये चर्च ही चुरा लिया। Number 1, bridge vanish. तुर्की के कोकाली प्रोविंस में इसी साल कुछ महीने पहले चोरों ने रातों रात 22 टन का पूरा के पूरा ब्रिज चुराया था। ऑफ कोर्स बाकी चोरों की तरह इन चोरों ने भी उसे स्क्रैप में बेचने के लिए चुराया था। ऐसी घटना दुनिया के हर एक जगह होते आ रही है। इसी साल हमारे इंडिया में भी एक पूरा ब्रिज चुरा लिया गया था और उन चोरों ने पूरे 3 दिन लगाकर उसे चोरी कर लिया था और उस चोरी में 40 लोग शामिल थे। उन्होंने फेक पेपर्स दिखाए कि इन्हें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से परमिशन मिल चुकी है और फिर इन 40 लोगों के ग्रुप ने पूरा के पूरा ब्रिज तोड़ कर ले गए। इन्होंने वहाँ के गार्ड से कहा कि उन्होंने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से परमिशन ली है और इसके बाद उन्होंने क्रेन्स लगाकर 3 दिनों के अंदर सबके सामने से उस ब्रिज को चुरा लिया। आपको कौन सी चोरी सबसे अजीब लगी, नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो को लाइक जरूर करना और सबको शेयर भी कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को ऑन जरूर कर देना।